nawab malik साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। nawab malik साहब, ये जो आरोप आपने लगाए हैं, इन आरोपों को आपके पास कोई तथ्य है जिनके आधार पर आरोप लगा रहे हैं? और क्यों ना यह माना जाए कि दरअसल आप shahrukh khan के पुत्र को बचाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, ऐसा है, हमें एक साल पीछे जाना पड़ेगा, लगभग एक साल नहीं, उससे कुछ ज़्यादा।
जी।
आपको पता होगा कि सुशांत सिंह नाम के एक अभिनेता जिन्होंने आत्महत्या की,
जी,
इसको लेके बड़े पैमाने पे लोगों ने सवाल उठाया कि ये आत्महत्या नहीं, ये हत्या है। पुलिस जांच चल रही थी, बिहार में जुरिडिक्शन न होते हुए बिहार में ये मुकदमा दर्ज किया गया और मुकदमा दर्ज होने के बाद सी बी आई को देने का फैसला हुआ।
जी।
सी बी आई ने मुकदमा टेक ओवर किया और टेक ओवर करने के बाद आज तक सी बी आई ये नहीं बता पाई कि ये हत्या है तो आत्महत्या है, उसी दिशा में सारी चीजें जा रही हैं। लेकिन उस समय उनके साथ क्या रिलेशन थे मुझे पता नहीं। रिया चक्रवर्ती नाम की एक लड़की थी
जी,
जिसको कि ये ड्रग पूरा उसको देती थी, ड्रग के सेवन के कारण बहुत सारी बातें की गई और रिया चक्रवर्ती के जरिए जब जो आज जोनल डायरेक्टर हैं उन्हें चार्ज दिया गया और पूरी फिल्म इंडस्ट्री के पीछे वो विच हंटिंग की तरह लग गए। पूरे देश में रोज वही खबरें सारे टेलीविजन पे, जब फिल्मी मामला बन जाता है तो एक टी आर पी होती है और टेलीविजन पे लगातार चीजें चलने लगी। उसके बाद कभी सारा अली खान को बुलाया गया, अर्जुन रामपाल को बुलाया गया, दीपिका को बुलाया गया, खबरें अपलोड की गई कि ये ये स्टार है, इस तरह से इसको हाइप किया गया।
जी
उसी वक्त मैंने बयान दिया कि ncb का जो मैंडेट है ये एक ग्राम, दो ग्राम, चार ग्राम के पीछे भागने का नहीं है। उनकी जिम्मेदारी है कि वे ऐसे लोग अगर कोई एडिक्ट हैं तो उन्हें रिहैब सेंटर भेज दें। उनकी जिम्मेदारी है कि कोई मल्टी स्टेट का कोई बड़ा मामला ये बस्ट करें, इंटरनेशनल मामला बस्ट करें। जो उनका मैंडेट है वो काम ना करके जो कांस्टेबल को काम करना वे कर रहे हैं, जो narcotic anti narcotic cell Maharashtra का है उससे बड़े बड़े वो रैकेट बस्ट कर रहे हैं, तो ये पब्लिसिटी का मामला हो रहा है। उसके बाद मुझे कुछ पत्रकारों ने कहा कि जो ये अधिकारी हैं ये आप पे नाराज हो रहे हैं, आपने इस तरह का बयान दिया। मैंने कहा कि मेरी जिम्मेदारी है, मैं बयान दे रहा हूँ और जिम्मेदारी के साथ अपनी बात कह रहा हूँ और उसके बाद जो bjp कहती है कि nawab malik के दामाद पे मुकदमा दर्ज हुआ है इसलिए ये खुन्नस निकाल रहे हैं।
जी। हम्म।
मैं आपको बता दूं कि बारह मार्च के रात में हमारे दामाद की जो माताजी हैं उनके घर पे एक सम्मन आया ncb की तरफ से और सुबह तेरह तारीख को पौने दस बजे हमारा दामाद वहां पहुंच गया और पहुंचने से पहले वहां पे मीडिया के सारे कैमरे लगे थे।
जी, हम्म।
मुझे कुछ मीडिया साथियों का फोन आया कि भाई आपका दामाद को कोई सम्मन आया, मतलब मुझे पता नहीं।
हम्म।
और उसके बाद शाम होते होते सत्ताईस ए का मामला लगा दिया। साढ़े आठ महीने वो मामला चला।
हम्म।
हमने उसी दिन कहा था जब ये सवाल आया पत्रकारों के कि जो भी कानून से कोई बड़ा नहीं और देश की न्याय व्यवस्था में हमारा पूरा विश्वास है।
हम्म।
उसके बाद कभी मैंने कोई सफाई नहीं दी।
हम्म।
अब सवाल उठता है, इसलिए बात हमने रखी और जमानत हुई है। जमानत के समय वो भी फर्जीवाड़ा था, हमने सारी चीजें रखी, हम क्वैश के लिए जाएंगे, वो मामला अलग चल रहा है।
हम्म।
जब ये सब सारी चीजें होती रही तो लगातार छोटे छोटे लोगों को जो फिल्म से जुड़े हैं उन्हें बुलाया जाना, उसकी पब्लिसिटी कराना। और जब साढ़े आठ महीने से जब ये सारी चीज़ें थी तो हमारे घर के दो तीन सदस्य इनके सारे एक्शन पे, इनकी सारी कार्रवाई पे नज़र रखे हुए थे, ये क्या क्या करते हैं, कैसे करते हैं, सारी चीज़ें।
हम्म।
जब दो तारीख के दिन शाम में खबरें चलने लगी कि shahrukh khan के एक मेगा स्टार के लड़के को डिटेन किया है, सूत्रों से खबरें चलने लगी तो हम लोग नजर बनाए हुए थे।
जी,
तीन तारीख के दिन खबर आ गई कि आठ लोगों को डिटेन किया गया है।
हम्म।
उसके बाद खबर आई कि उन्हें कोर्ट में लेके जाया गया, तो हमने छह तारीख के दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पूरी तरह से इनका खुलासा किया कि ठीक है, अगर आर्यन कोई तथाकथित आरोपी है तो उसे हैंडल करने के लिए एक फरार आरोपी के पी गोसावी कैसे उसे ले जा रहा है।
हम्म। हम्म।
आप देखेंगे वो हेयरलेस जो है उसका वीडियो आप देखेंगे। उसके बाद हमने सवाल उठाया कि भारतीय जनता पार्टी का नेता जो अपने आप को कहता है वो कैसे दूसरे आरोपी को हैंडल कर रहा है।
हम्म।
ये सारे सवाल हमने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठाए। और मैं आपको एक बता दूं कि जब हम लोग ट्रैक कर रहे थे तो ncb की तरफ से जो भी सीजर होता है उसकी तस्वीरें शाम को वो रिलीज करते हैं जो क्राइम रिपोर्टर्स है उनको।
जी।
तो कुछ क्राइम रिपोर्टर मेरे दोस्त हैं, मैंने कहा कि इसकी जब तस्वीरें रिलीज होगी तो आप मुझे भेजिए। तस्वीरें रिलीज की गई। जो हमें शंका थी कि बहुत सारे मामले में कोई सीजर नहीं हुआ, अपने कार्यालय को तस्वीर निकालकर लोगों को फ्रेम किया गया, ये भी तस्वीरें जब सामने आई तो सीधे साफ हो गया कि ये तस्वीर ना क्रूज की है ना टर्मिनस की है। ये तस्वीर जो समीर वानखेड़े हैं उनके कार्यालय में जो कुर्सी रखी हुई है उस पर रखी सारी चीजों की तस्वीर उतारी गई।
एक छोटा वीडियो उनसे रिलीज हो गया, जिस वीडियो में कर्टन एक लगा है, समीर वानखेड़े स्वयं हाथ में रैप है और एक छोटा सा कोई सैंपल लेके खड़े हैं, उनकी शक्ल नहीं दिखती लेकिन बॉडी उनकी है।
हम्म जी।
उसके बाद हमने उनकी तस्वीरें निकाली, उसको मैच किया तो क्लियर कट ये हो गया, ना क्रूज का सीजर है ना टर्मिनस का है, ये दफ्तर से फर्जीवाड़ा रचा गया और ये सारी चीजें भी उस दिन मैंने रखी।
हाँ। हम्म हम्म
फिर दो दिन के बाद हमने फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की नौ तारीख के दिन, तीन दिन के बाद उसने भी हमने कुछ चीजें दिखाई।
हम्म
इन्होंने जिस दिन ये गिरफ्तारियां हुई थी उस दिन का वीडियो हमने दिखाया। इन्होंने एक वेग स्टेटमेंट दिया था कि आठ से दस थे।
जी।
एक जिम्मेदार अफसर जो रेड मॉनिटर कर रहा है वो एक स्टेटमेंट कैसे दे सकता है?
हम्म
या आठ लोग रहे होंगे या दस लोग रहे होंगे।
जी।
वो बाइट दिखा के हमने एक चैनल पे जो था उसमें जाते हुए ये तमाम तीन लोग जो भारतीय जनता पार्टी के नेता मोहित कंबोज है, जिनके ऊपर बैंक धोखाधड़ी का मामला है, उनके साले साहब, उसके साथ और दो लड़के, ये ऋषभ सचदेवा, साथ में प्रतीक काबा और एक आमिर फर्नीचर वाला है जो अंदर ले जाते हुए एक चैनल पे दिखाया गया।
जी। हम्म जी।
हम लोगों ने खोज की, फिर बहुत सारे वहाँ पे स्ट्रिंगर रात भर थे, उनसे वीडियो मंगाई।
हम्म हम्म
हमने देखा कि इन तीन लोगों को जब ये सुबह में आरोपियों का नाम आए तो ये तीन नाम गायब थे, तो हमने वीडियो मंगा के देखी तो तीन लोगों को छोड़ते हुए भी हमने देखा, उनके पिताजी, उनके चाचा जी के साथ।
हम्म हम्म
फिर प्रेस लेके हमने सवाल खड़ा किया, फिर ncb ने सफाई दी कि ग्यारह नहीं चौदह लोग थे।
हम्म
मैं आज फिर चैलेंज करता हूं कि आप ग्यारह नहीं चौदह लोग थे, तो और तीन लोगों को जाते हुए और निकलते हुए वीडियो ला के दिखा दीजिए।
हम्म
हम आपको पूरा कवर अप एक्सरसाइज हो रहा है और पब्लिसिटी करके महाराष्ट्र की सरकार को, महाराष्ट्र को, बॉलीवुड को, अभिनेताओं को बदनाम करने की एक सोची समझी साजिश भारतीय जनता पार्टी की है और इस एजेंसी bjp कर रही है।
जी।
satya hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।